Hi everyone, this is Pawan Sharma. Market को एनालाइज करेंगे कल के लिए। जब हम कल Nifty को एनालाइज कर रहे थे तो एक पॉइंट हमने डिस्कस किया था, मैं एक बार रिकॉल कर देता हूँ। कल हम जब Nifty को एनालाइज कर रहे थे तो हमने वीकली टाइम फ्रेम के साथ में Nifty के एनालिसिस शुरू की थी। उस टाइम हमने ये पिचफॉक भी डिस्कस किया था और इसी पिचफॉक का एग्जाम्पल लेते हुए मैंने आपसे कहा था कि as per the analysis Nifty ने इमीडिएटली अपने सपोर्ट लेवल को हिट किया है, जो प्लेस किया गया है समवे क्लोज टू 24,700 का। और ये लेवल अगर ब्रेक किया तो अगला टारगेट हमारे पास में 400 का आता है, बिकॉज यही हमारे पास रिट्रेसमेंट लेवल है। और इस लेवल से अगर बाउंस बैक करेगा, बिकॉज देखिए कोई भी सेटअप जब आप यूज़ करते हैं तो उसको फॉलो भी करना चाहिए। तो ये जब उसको टच करके थोड़ा सा उसने 100 पॉइंट ऊपर जाकर क्लोज किया था तो ये इंडिकेट कर रहा था कि थोड़ा सा बाउंस बैक कर सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ से आपकी बाइंग अपॉर्चुनिटी आती है, बट ये मार्केट फॉल करेगा तो बीच बीच में बाउंस बैक भी तो करेगा। तो ये बाउंस बैक आज हमने देखा और बाउंस बैक कितना अच्छा था कि इसने क्लोजिंग भी 25,000 के ऊपर दिया। तो आगे कभी भी जब भी आप कोई एनालिसिस के लिए टूल यूज़ करते हैं तो प्लीज़ उसको रिलीजियसली फॉलो भी कीजिएगा। अब ये बाउंस बैक तो आ गया है, अब बाउंस बैक कंटिन्यू करेगा तो कहाँ तक जा सकता है, चलिए ये भी बताता हूँ। देखिए अब हम क्या करेंगे, अभी तक जो हम फॉलो करते आ रहे हैं वो रिट्रेसमेंट को फॉलो कर रहे हैं। अब ये बाउंस बैक करेगा तो यहाँ पर भी रिट्रेसमेंट आएगा। तो मैं क्या करूँगा, जो रिसेंट हाई बना है उस हाई से एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट प्लॉट करके रिसेंट लो को टच करते हैं और ये हमारे पास में रिट्रेसमेंट प्लॉट हो गया। अब देखिएगा यहाँ पर इसने जो हाई आज टच किया है वो ऑलमोस्ट 23.6 है, विच इज 25076 का। तो ये आप ये कह सकते हैं कि टारगेट वन था जो ऑलमोस्ट टच किया गया है। आज का हाई हमारे पास में है सेवन, सॉरी कहाँ गया, 044 का, तो ज़्यादा दूर नहीं है। उसके बाद में ये लेवल अगर क्रॉस कर लेता है तो अगला टारगेट हमारे पास निकल के आएगा 306 का, 306। उसके बाद 50% हमारे पास में आता है 492। तो अब राइजिंग साइड में जो हमारे टारगेट हैं वो रिट्रेसमेंट के बेसिस पे चलेंगे। तो टारगेट वन कह सकते हैं, टारगेट टू कह सकते हैं। और जो हमारा बाउंस बैक होगा उसमें हमारा पहला बाउंस बैक यहाँ तक जा सकता है और इसके बाद में फॉल करना शुरू करेगा। और सेकंड बाउंस बैक अगर ये क्रॉस हो गया तो डेफिनेटली वापस से एक बार जितने बड़े फॉल के बाद में प्रॉफिट बुकिंग या शॉर्ट कवरिंग आप कह सकते हैं। और आज लॉन्ग शॉर्ट रेशियो भी लगभग 47 तक जा चुका था, अभी कुछ टाइम पहले 4-5 दिन पहले 81 था, तो 3-4 दिन के अंदर ही 47 टच कर गया है। इमीडिएटली थोड़ा सा और नीचे आएगा तो वापस से वो ओवरसोल्ड जोन में चला जाएगा। तो ये बाउंस बैक कहीं ना कहीं वैलिड है। यहाँ पर शॉर्ट कवरिंग हुई है, तो शॉर्ट कवरिंग आराम से Nifty को पुल कर सकती है। पहले ज़्यादा आगे ना भागें तो आराम से शॉर्ट कवरिंग पुल कर सकते हैं 306 तक। तो हमें 306 का टारगेट ही लेकर चलना चाहिए।
306 के या 300 के ऊपर जाकर अपने आप को होल्ड करेगा तब हम अगले लेवल की तरफ आ, आ, बात करेंगे। तो क्या करेंगे, अब इसको 30 मिनट टाइम फ्रेम पर ले आते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है, पहला काम यार अभी जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करेंगे तो आने वाले सारे वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। और जब आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करेंगे वहां पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उसको ज्वाइन कर सकते हैं using that link. Live updates के लिए आप हमें विजिट कर सकते हैं on my website voodoo trading dot in. वहाँ पर आपको हमारे काफ़ी सारे लर्निंग कोर्सेज मिलेंगे और कुछ डीमेट अकाउंट के लिंक मिलेंगे, you can use them as per need. तो चलिए देखते हैं कि हमारे पास nifty कैसे कल परफॉर्म कर सकता है। सबसे पहले एक काम कीजिएगा, nifty को आज का जो पूरी मूवमेंट है उसको कैप्चर कीजिएगा एक चैनल के अंदर। ये चैनल होता है, चैनल होता है जहां पर दो पैरेलल ट्रेंड लाइन आप प्लॉट करते हैं। तो अगर आप नोटिस करेंगे ये एग्जैक्टली आपके लिए बन गया है फॉलिंग साइड के लिए भी और राइजिंग साइड के लिए भी। राइजिंग साइड में जो रिसेंट लो हाई बना था उस पर देखिएगा यहाँ हमारे पास में है दैट इज 42, उसके बाद में चेक कीजिएगा that is almost like same है 50 के आसपास। और अगर कल का याद हो, कल भी हम टारगेट एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 50 को टच कर सकता है अगर बाउंस बैक करेगा। तो हमारे पास में कोई भी राइज आएगा वो आएगा 25050 के ऊपर। और अगर फॉल की बात करेंगे तो फॉल आज भी टेलीग्राम पर लाइक आफ्टरनून में जो हमने ट्रेड लिया था दैट वाज बिलो 24980 के नीचे। ये अगर ब्रेक करके होल्ड कर लेता है तो इंट्राडे में आप क्या कीजिएगा, 200 पॉइंट का कॉल सेल कीजिएगा ऊपर जाकर। आपका पहला टारगेट रहेगा 150 से लेके 180 का और दूसरा टारगेट रहेगा एनीवे क्लोज टू 200 से लेके 250 का। ये इसी के आसपास आपको हो सकता है, जैसे आजकल वॉल्टेज चल रहे हैं, हो सकता है इमीडिएटली आपको 300 के टारगेट भी दिखा दे। तो ट्रेलिंग मोड में रख लेगा अपने स्टॉप लॉस को। और इन केस ये इस चैनल को ब्रेक करेगा तो चैनल को ब्रेक करने के बाद में आपको ये लेवल मिलेगा। ये लेवल अगर ब्रेक करेगा तो आपका पहला टारगेट निकल के आएगा दैट इज 850, और सेकंड टारगेट, क्योंकि इसके पास में जो अगला सपोर्ट निकल के आया दैट इज 800, तो 800 रहेगा। और यहाँ भी इंट्राडे के लिए अगर आप ट्रेड करते हैं तो 200 पॉइंट का यहाँ पर आप नीचे जाकर आउट ऑफ मनी में पुट सेल कर सकते हैं। और ये आउटलुक रहेगा nifty के लिए। और गाइज यहाँ पर जो भी हमने लेवल डिस्कस किए हैं आपको समझाने के लिए, बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, कोई भी ट्रेड अगर आप लेते हैं एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कीजिएगा। हमारा अगला इंडेक्स रहेगा banknifty. banknifty का कल वीकली एक्सपायरी भी है। banknifty में आपको करना क्या है, वैसे अगर आप देखिएगा ये वापस से उसी जोन में घुस गया जहां पर पहले भी इसने कंसोलिडेट किया था। फिर भी आप क्या कीजिएगा, यहां पर जो रिसेंट हाई लो बने हैं उनको कनेक्ट कीजिएगा with the help of channel, और ये कुछ ऐसे बनेगा। और एक छोटा सा आप यहाँ पर हल्का सा एक हॉरिजॉन्टल लाइन भी प्लॉट कर सकते हैं ताकि आपको ये पता चल जाए कि आपके पास में फ्रेश बाइंग कहाँ आएगा। तो फ्रेश बाइंग आपके पास में इसके ऊपर जाएगा दैट इज fifty one fifty one one hundred के ऊपर। अगर आपको याद हो यही लेवल हमारे लिए आ, पहले भी सपोर्ट की तरह काम करता आया था, ये वन हंड्रेड का लेवल है। तो इसके ऊपर जाने के बाद में ये जब ब्रेक करेगा, इसके ऊपर जाने के बाद में आपके पास में आ, एक बाय अपॉर्चुनिटी आएगी। कल का ट्रेड मत लीजिएगा, मतलब कल के एक्सपायरी का ट्रेड मत लीजिएगा, अब आप नेक्स्ट एक्सपायरी पे फोकस कीजिएगा। और यहाँ पर फिर आप क्या कीजिएगा, नेक्स्ट एक्सपायरी में 400 पॉइंट का आप आउट ऑफ मनी जाकर कॉल बाय कर सकते हैं। पहला टारगेट रहेगा सीधा ऊपर वाला, which is almost close to three fifty के आसपास, और अगर ये ब्रेक हो गया तो 500 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा। वापस अगर नीचे की तरफ फॉल करता है, मतलब नीचे की तरफ ब्रेक करेगा, तो आपके लिए 5950 का वो लेवल है जहां पर इमीडिएट सपोर्ट है, और ये ब्रेक करके नीचे फॉल करेगा तो आपके पास 750 का पहला टारगेट रहेगा और 600 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा। And once again four hundred points out of money जाकर पुट सेल कर सकते हैं फॉर योर हेज. और ये आपका स्टॉप लॉस का भी काम करता है और ये आउटलुक रहेगा। और इस ट्रेड में अगर इस जोन में ट्रेड करता रहे तो थोड़ी से अवॉइड कीजिएगा, जब ये इसको ब्रेकआउट करे तभी आपके लिए अच्छा ट्रेड बनेगा नीचे की तरफ। ऊपर की तरफ तो आपके पास ये लेवल है और ब्रेक होने के बाद ही आप इनिशिएट कीजिएगा कोई भी पुट और banknifty. हमारा अगला इंडेक्स रहेगा मिड कैप nifty. एवरेज वाला बात याद है, अगर आज आप देखेंगे तो भयंकर बाइंग हुई है, बहुत सारे ट्रेडर्स ने बाई भी किया है और उसकी वजह से ये राइज हमें देखा है। अब आप क्या कीजिएगा, जितने भी रिसेंट लो बने हैं, रिसेंट लो का मतलब ऐसा नहीं कि आपको बिल्कुल नीचे से लेना है, रिसेंट लो ये भी आप कह सकते हैं, जैसे ही आप करेंगे ना, देखिए जितने भी लोज हैं उनको आपने कनेक्ट कर दिया और जितने भी रिसेंट पहले से हाई हैं उनको आप हॉरिजॉन्टल लाइन से कनेक्ट कीजिएगा। देखिए लगभग ये निकल के आ रहा है somewhere close to this one, ये आपके पास में आ गया। करंट क्लोजिंग हमारे पास 944 का है और ये जो लेवल है हमारे पास, देखिए वैसे तो लेवल आ रहा है 12980 का, मुझे लगता है 13,000 के ऊपर जाने के बाद ही कोई हमें ट्रेड लेना चाहिए, तो इसको आप स्क्राइब कर दीजिएगा और इसी को फोकस कीजिएगा। इसके ऊपर जाता है तो अब ऑलरेडी हम लगभग 50 पॉइंट कंज्यूम कर चुके हैं, तो हमारा पहला टारगेट रहेगा 31,100 का। यहाँ पर 200 पॉइंट ऊपर जाकर आप अपना हेज कर सकते हैं out of money call sell करके, और इसके ऊपर मुझे नहीं लगता जाएगा, लेकिन जाता है तो आपके लिए सेकंड टारगेट रहेगा 120 से लेके 130 का। ये नीचे ब्रेक करेगा, देखिए यहाँ नीचे ब्रेक करेगा तो समवेयर क्लोज टू आपको मिलेगा एनीवेयर अराउंड ट्वेल्व ट्वेल्व नाइन हंड्रेड का। ये ब्रेक होता है तो ये आपका लाइन भी तब तक ये ब्रेक हो जाएगा और ये कंफर्म हो जाएगा कि अब सपोर्ट ब्रेक हो गया है। तो आप सेल कीजिएगा 800 और 750 के टारगेट के लिए, और ये लेवल अगर अचीव नहीं कर पाता है दैट इज ऑफ 13,000, तो आप क्या कीजिएगा, इसके ब्रेक होने के बाद में फिर ये जो लेवल आ रहा है ना यहाँ से ऊपर रुका नहीं होल्ड कर पाया और नीचे गिरना शुरू करेगा, तो ये ट्वेल्व एट्टी का जो ट्वेल्व नाइन एट्टी का जो लेवल है उसके ब्रेक होने के बाद पुट बाय कीजिएगा नाइन हंड्रेड एट फिफ्टी के टारगेट के लिए, और वंस अगेन टू हंड्रेड पॉइंट का out of money put sell mid cap Nifty. चलिए कुछ स्टॉक्स के चार्ट्स को भी स्टडी कर लेते हैं। हमारा पहला पिक रहेगा बेल। बेल में देखिएगा, पहले मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट करता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाएगा कि हम क्या देख रहे हैं। करंट क्लोजिंग 280 की है, तो देखिए 282 पे मैं लाइन ड्रॉ करूंगा। यहाँ पर नोटिस कीजिएगा, पहले तो यहाँ पर सपोर्ट लिया गया है और जब ये बाउंस कर रहा है तो इन्हीं लेवल को हिट कर रहा है, तो हम क्या करेंगे, 282 के ऊपर आपका बाय बनता है, दो रुपये का स्टॉप लॉस लीजिएगा। 285 और 87 के टारगेट के लिए आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं। इन केस यहीं से नीचे गिरता है तो आप 279, बिकॉज यहीं पर उसका सपोर्ट है, ये ब्रेक हो जाएगा तो 276 और 74 के टारगेट के लिए with a stop loss of 2 point. ये ऐसे होगा कि आप यहाँ से इसमें ऐसे ड्रॉ कीजिएगा, देखिएगा तो ये आपका 279 आएगा और ये ब्रेक करके नीचे फॉल करेगा तो 276 ये रहा, और 274 के टारगेट के लिए आप अपना सेल इनिशिएट कर सकते हैं इन बेल। हमारा अगला पिक रहेगा टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स में देखिएगा ये लाइन में नीचे शिफ्ट कर रहा हूँ और यहाँ पर इससे पहले इसी लाइन पे सपोर्ट लिया गया था, हिट किया, फिर हिट किया, फिर हिट, फिर एक गैप डाउन हुआ। अब देखिए ये है, तो ये काइंड ऑफ ब्रेकआउट आपके लिए बन जाता है और ये लाइन है हमारे पास 925 का, तो 925 के ऊपर अगर जाता है तो आप बाय कीजिएगा 35 और 44 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रखिएगा 7 पॉइंट का। इन केस ऐसा होता है कि ऊपर नहीं जाता तो 914 के ब्रेक होने के बाद में आपका यहाँ पर आ, वापस से सेल बनेगा। पहला टारगेट रहेगा 905 का और अगर फर्दर फॉल करता है तो आपका जो रीसेंट टारगेट है दैट इज 895 से लेके 893, तो आप 895 के आसपास, 96 के आसपास अपना सेकंड टारगेट रखिएगा with stop loss 7 point in Tata Motors. हमारा अगला पिक रहेगा एक्साइड इंडस्ट्री। एक्साइड इंडस्ट्री में देखिएगा स्टॉक ने फॉल किया, उसके बाद राइज करने के बाद में जो ये छोटा सा जोन बनाया है ये इंडिकेट करता है दैट यहाँ पर कंसोलिडेशन हुआ है और अगर ये फर्दर ब्रेकआउट करेगा तो अच्छी मूवमेंट अपसाइड में आपको देखने को मिलेगी। करंट क्लोजिंग हमारे पास में है 490, ऑलमोस्ट 4 का है और जो हमारे पास ये हर्डल है ये 496 का है। तो 496 के बाद में आपका पहला टारगेट रहेगा 500 का, यह बाय इनिशिएट होगा, चार रुपये का स्टॉप लॉस रखेगा और 505 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा बिकॉज इसी के आसपास आके पहले भी ये अटकता है। नीचे तरफ गिरता है तो आपको देखिए यहाँ पर 490 का आपके पास सपोर्ट मिलेगा, तो 4 आपके पास 85 और 481 के आपके फॉलिंग साइड में टारगेट रहेंगे in Exide Industry. Once again stop loss of 4 point. ये रहेगी हमारी एनालिसिस कल के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Until then take care guys, have a nice day, bye bye.